हलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले कारेंट की बड़े में तो ज्यादा कुछ टाइम वेस्ट के बिना चले इस वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले हम जान लेते हैं कि करेंट क्या होती है तो एकदम सिधी तरीके से बता जाए तो करेंट एक इलेक्ट्रोंस की फ्लो होते हैं मतलब एक पॉइंट से लेके दूसरा पॉइंट तक जब इलेक्ट्रोंस फ्लो होता है मतलब इलेक्ट्रोंस बहता है तब उसको हम करें बोलता है तो आप हम जानेंगे कि current कितने प्रकार का होता है तो current दोनों प्रकार का होता है पहले होए alternating current जो की AC और दूसरा है direct current यानी DC आप हम AC current और DC current के बाड़े में थोड़ा सा details में जानेंगे AC Current और DC Current में सबसे पहला और सबसे बड़ा जो comparison होता है वह है frequency के लेके तो AC Current में 50 Hz की एक frequency होते है जो की उचका खुद का frequency होता है तेकिन DC Current में ऐसा कोई भी frequency नहीं होता अगर आप नहीं जानते कि 50 Hz की जो frequency होता है वो क्या होता है तो इस वीडियो में बने रही है नहीं तो आप 10 सेकेंड स्किप कीजिए स्क्रीन पर आप AC Current की जो waveform होता है वो देख रहा है यहां पर पहले वाले जो red color की circle बना हुआ है वहां से लेके दूसरे वाला जो red color circle बना हुआ है वहां तक एक हर्ज होती है मतलब एक circle होता है एक circle मतलब एक हर्ज ऐसे ही अगर 50 बार होता है तो वह होता है स्क्रीन पर देख रहा है अब हम आते हैं दूसरा comparison के उपर जो दूसरा comparison होता है वह है transmission मतलब AC करेंट को आप long distance तक transmit कर सकते हैं वर्स के थूरू लेकिन DC करेंट को आप काई भी long distance तक transmit नहीं कर सकते हैं अगर आप DC करेंट को long distance में transmit करते हो तो उसका voltage और ampia दोनों ही घड जाता है तिसरी जो comparison होता है वह है storage को लेके मतलब AC करेंट को आप काई भी भी store नहीं कर सकते हैं लेकिन DC करेंट को आप batteries में store कर सकते हो यह था एकदम basic tutorials करेंट को लेके तो अगर आप इस वीडियो को पसंद करते हो तो like करना comment करना share करना subscribe करना मात भूलना तो आज के लिए बस इत